नमस्कार दोस्तों आप सब कैसे हैं? आसा करता हूँ कि आप सब अच्छे होंगे बिहार Estate Power Holding Company Limited के तरफ से बहती बंपर भरती निकाली गई है यह भरती अलग-अलग परकार के सारे पदो पर निकाली गई है इन पदो पर भरति को लेकर आवाधन पहले ही शुरू किये गए तेकिन तु अब इसमें पदो के संखिया को बढ़ा दिया गया है और फिर से इसके लिए आउनलाइन आवाधन शुरू कर दिये गया है इसके तहथ भरति कौन-कौन से पदो पर निकाली गई है इन पदों के लिए यदन कप से कप तक लिए जाएंगे यह सारी जनकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे आप इस वीडियो को अंतक देखे ताकि आपको पूरी जनकारी मिल सके और चैनल पर पहली बार आए है तो चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें आपको बता दे कि बिली भिवाग ने 4,000 सोरे पदोपर भरती निकाली है जो की 1,102,24 से भरा जाएगा और 15,102,24 तक इस फ़र्म को आप भर सकते हैं तो आपके पास 5 दिनों का टाइम रहेगा आप असानी से इस फ़र्म को ऑनलाइन अपलाई कर सकते हैं जिसका बेव करेपालक अभियांता जीटियो कनिये बिधुत अभियांता जीटियो पत्र चार लिपिक भंदार सहायक कनिये लेखा लिपिक एंट टकनिसियन ग्रेट थीरी के बहाली होने वाली है को 315 रुपे देना होगा, फर्म को अगर आप भरते हैं तो आपकी एज कितनी होने चाहिए तो आईए आपको हम बताते हैं, अगर आपकी एज मिनिमम 18 वर्स है और मैक्सिमम 37 वर्स है तभी आप इस फर्म को भर सकते हैं, अनध्था इसके नीचे या उपर है तो आप इस फर सचालिस है, टेकनिसियन ग्रेड थर्ड के लिए 156 पड हैं, अब हम आपको बताते हैं कि इसमें क्या आपकी क्वालिफिकेशन चाहिए तो अगर आप एसिस्टेन इसकी यूटीब इंजिनियर जी टियो के लिए फर्म भर्ना चाहते हैं तो आपके पास फूल टाइम 4 इस बी या बी टेक या बी एस सी इंजिनिंग अगर इलेक्टिकल एंड इलेक्ट्रोनिक से आप किये हैं और किसी भी रिकोनाइज इनिवर्नेट से किये हैं तो आप फर्म को भर् सकते हैं पास इनियर पूलर के लिए अगर आप फर्म भर्ना चाहता है तो आपके पास धजम डिगडी रिकोनाइज उश्यूटी से пятьष और अपके पास मैंटेक्शं होना चाहिए और वो भी किसी भी recognize board से होना चाहिए और इसमें टेकनिकल qualification क्या चाहिए तो आपके पास दो साल का ITI certificate electrician से होना चाहिए और NCBT या state for vacancial training SCBT से आपके पास certificate होना चाहिए तब ही आप इस form को भर सकते हैं अनध्या नहीं भर सकते हैं आपको यो वीडियो कैसा लगा आप हमें comment box में comment करके बता सकते हैं और मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद